आज टॉपिक शुरू करते हैं power sharing and federalism. Complete political science को कोशिश करेंगे कि आज हम लोग from start to last complete कर दें। मैं दोनों चैप्टर को साथ में पढ़ाना चाह रहा था, पावर शेयरिंग को और फेडरलिज्म को, क्योंकि दोनों में आपस में बहुत सारे कनेक्शंस आपको देखने के लिए मिलेंगे, एज अ सब्जेक्ट भी और एज अ टॉपिक्स भी। पावर शेयरिंग की जब हम लोग बात करते हैं तो power sharing is basically what, क्या हो सकता है पावर शेयरिंग? इसका बेस्ट एग्जाम्पल हो सकता है आपके और मेरे घरों में, हमारे परिवार में किसी ना किसी तरीके से कुछ जिम्मेदारियाँ होती हैं, उन जिम्मेदारियों का बंटवारा हम लोग करते हैं। तो पावर शेयरिंग के अंदर भी क्या हो रहा है कि अगर भारत या एक स्टेट अपनी पावर का डिस्ट्रीब्यूशन या रिस्पॉन्सिबिलिटीज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करता है, यही हम लोग पावर शेयरिंग में समझते हैं। बेसिकली पावर शेयरिंग के चैप्टर में अगर आप ऑल इन ऑल की बात करेंगे तो हमने यहाँ पर दो केस पढ़े हैं। फर्स्ट केस हमारे सामने आया है श्रीलंका का और दूसरा आया है बेल्जियम का। श्रीलंका और बेल्जियम। एक केस पावर शेयरिंग के अंदर मेजॉरिटिज्म का है और दूसरा अकोमोडेशन का। अकोमोडेशन का मतलब क्या होगा? अकोमोडेट करना, किसी को अपने साथ सम्मिलित कर लेना, उसको भी वही जिम्मेदारियाँ और अधिकार देना जो आपको मिला है, उसे हम लोग बोलते हैं अकोमोडेशन। दूसरा होता है मेजॉरिटिज्म। मेजॉरिटिज्म का मतलब बेसिकली जिन लोगों की मेजॉरिटी है वो लोग माइनॉरिटी वालों के भी अधिकारों का हनन करें या उनको वो अधिकार ना देकर सिर्फ अपने लिए उनका इस्तेमाल करें, वो पावर्स और वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज और वो रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में भी उनको ना रखें। तो बेसिकली ये चीज कहलाएगी आपकी क्या? मेजॉरिटिज्म। क्या कहलाएगी बच्चे? मेजॉरिटिज्म। तो यहाँ जो दो कंट्रीज पावर शेयरिंग वाले चैप्टर में हमने देखी है, तो श्रीलंका के अंदर होता है क्या? मेजॉरिटिज्म, और बेल्जियम के अंदर क्या होता है? अकोमोडेशन। अच्छा, दोनों की लोकेशन कहाँ पर है? श्रीलंका और बेल्जियम की लोकेशन कहाँ पर है?
श्रीलंका की, अच्छा बेल्जियम जो कॉन्टिनेंट की बात करूँ तो Europe के अंदर है बच्चे।
Europe.
और श्रीलंका की जब मैं बात करता हूँ तो ये कहाँ पर है? एशिया में भी कहाँ, अगर मैं इसको बोलूं तो साउथ एशिया में है। दोनों कंट्री रीजन्स में भी सेपरेटेड है और यहाँ पर होने वाले जो इवेंट्स हैं उनमें भी बहुत ज्यादा डिफरेंस हमें देखने को मिलता है। बोर्ड एग्जाम में आपसे सबसे पहला क्वेश्चन अगर कोई आ सकता है तो वो इन दोनों ही लोकेशंस के बारे में वो पूछ सकता है कि डिस्क्राइब अबाउट और define the countries composition on the basis of their people और what kind of diversity that they are having. किस तरह की डाइवर्सिटी है, कैसे लोग वहाँ पर रह रहे हैं, वो पूरा का पूरा कंपोजिशन आपसे पूछ सकता है। तो श्रीलंका की जब मैं बात करता हूँ तो किन-किन मेजर फीचर्स को मैं यहाँ पर देख सकता हूँ। श्रीलंका के अंदर जो मेजॉरिटिज्म होता है वो इस बेस पे होता है क्योंकि श्रीलंका के भीतर दो तरह के मेजर ग्रुप्स पाए जाते हैं और यहाँ भी जो डिवीजन है वो किस बेस पर है, जो पावर शेयरिंग की हम बात करने वाले हैं या दोनों कंट्रीज के बीच में जो कंट्रास्ट हम लोग यहाँ डिफाइन करने वाले हैं वो बेस, बेस किस बेस के ऊपर है बेटा, उसका बेसिस क्या है कि लैंग्वेज। क्या है बेटा? लैंग्वेज। यहाँ भी जो हम प्रॉब्लम देखेंगे जहाँ मेजॉरिटिज्म होता है वो भी प्रॉब्लम एक लैंग्वेज, एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल के द्वारा एक सेपरेट लैंग्वेज बोला जा रहा है, किसी दूसरे ग्रुप के द्वारा कोई दूसरी लैंग्वेज बोली जा रही है। तो किस तरीके से लॉज को बेंड करके एक पर्टिकुलर रीजन के अंदर दूसरों के माइनॉरिटी राइट्स को कोलैप्स किया जाता है या उनको ले लिया जाता है और दूसरी तरफ वो राइट्स दूसरे कंट्रीज में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करके अकोमोडेशन को लाया जाता है। यही दो बड़े कंट्रास्ट डिफरेंस हमें यहाँ पावर शेयरिंग के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। श्रीलंका की जब मैं बात करता हूँ तो यहाँ दो मेजर लैंग्वेज जो बोली जाती हैं वो है सिन्हाला, सिन्हाला लैंग्वेज है और दूसरी लैंग्वेज कौन सी है हमारे पास? तमिल लैंग्वेज है। कौन सी बच्चे? तमिल लैंग्वेज है। इनका परसेंटेज वेरी करता है और परसेंटेज इतना वेरी करता है कि एक लैंग्वेज तो अपने आप में मेजॉरिटी लैंग्वेज है और दूसरी लैंग्वेज अपने आप में एक माइनॉरिटी लैंग्वेज आ जाती है। तो सिन्हाला कितने परसेंट है? सेवेंटी, सेवेंटी फोर परसेंट मेरे पास सिन्हाला लैंग्वेज है। तमिल लैंग्वेज कितने स्पीकर है? 18% मेरे पास तमिल स्पीकर है। सो आप देख सकते हैं कि सिन्हाला जो है वो एक मेजॉरिटी ग्रुप है, एक ऐसा अल्ट्रा ग्रुप है जिनके पास अपनी लैंग्वेज या अपने ग्रुप की मेजॉरिटी साफ-साफ दिखाई पड़ रही है। अगर मैं बेल्जियम के केस की बात करूँ तो बेल्जियम में कौन सी दो लैंग्वेजेस हैं जिन Dutch, Dutch and French.
French and Dutch.
अगर मैं डच और फ्रेंच की बात कर रहा हूँ तो डच लैंग्वेज कितने परसेंट लोग बोल रहे हैं? अगर मैं देखो, अब यहाँ थोड़ा सा डिफरेंशिएटिंग आपको देखना पड़ेगा क्योंकि बेल्जियम का केस दो तरीके से अलग है, क्योंकि वहाँ पर बेल्जियम के अंदर दो तरह की सरकारें चलती हैं। एक सरकार है जो पूरे कंट्री के लिए चल रही है, let's say कि ये बेल्जियम है कंप्लीट और ये बेल्जियम के अंदर कैपिटल है। तो जो बेल्जियम स्टेट है, बेल्जियम स्टेट के अंदर आप देखेंगे तो दो रीजन्स भी डिवाइडेड है। पहला रीजन कौन सा है? नहीं, एक फ्लेमिश रीजन है और दूसरा
वैलोनिया।
वलोनिया।
वलोनिया। कौन से दो रीजन है? एक है फ्लेमिश और दूसरा वलोनिया या बलोनिया। अच्छा, वलोनिया, डब्लू।
वलोनिया।
तो जो वलोनिया रीजन है इसमें किन लोगों की मेजोरिटी है और फ्लेमिश रीजन में किन की है? फ्लेमिश में कौन सी लैंग्वेज ज्यादा बोली जाती है बेटा? फ्रेंच। और वलोनिया में डच।
सर फ्लेमिश में डच बोली नो सर ये गलत हो गया। फ्लेमिश में डच।
गलत है, बताओ क्या है फिर?
सर फ्लेमिश में डच है।
फ्लेमिश में डच लैंग्वेज है और वलोनिया में फ्रेंच लैंग्वेज है।
डच।
ओवरऑल कंट्री में कौन सी लैंग्वेज ज्यादा बोली जाती है? फ्रेंच। तो अगर मैं रीजन वाइज, जैसे इंडिया एक कंट्री है,
डच डच बोली जाती है पूरी कंट्री में।
listen, I am getting on to it, listen. जैसे इंडिया एक कंट्री है कंप्लीट और कंट्री के अंदर कुछ स्टेट्स हैं, जैसे यूपी का एक स्टेट है और एक दूसरा मैं कंट्रास्टिंग, कंट्रास्ट बताने के लिए, डिफरेंस बताने के लिए बता दे रहा हूँ, दूसरा हमारा हो गया तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के अंदर अगर आप देखेंगे तो तमिलनाडु में कौन सी भाषा बोली जाएगी? तमिल। वहाँ हिंदी बोलने वाले लोगों की संख्या नहीं होगी। सिमिलरली वाइस वर्सा यूपी के अंदर कौन सी भाषा ज़्यादा बोली जाएगी? हिंदी। और वहाँ क्या नहीं बोली जा रही है? तमिल। बट ओवरऑल अगर मैं इंडिया के अंदर देखूँ फिर भी majority of language means the people who speaks which language more, it will be Hindi only. तो वो कौन सी भाषा होगी? हिंदी। तो सिमिलरली यहाँ पर भी दो रीजन है, उन दोनों रीजन्स में जो वेरिएशन है लैंग्वेज का वो अलग-अलग है। जैसे फ्लेमिश रीजन में डच भाषा बोलने वाले ज्यादा लोग रहते हैं और वलूनिया रीजन में फ्रेंच भाषा बोलने वाले लोग ज्यादा रहते हैं। पर ओवरऑल अगर मैं number of people in France who speaks French और डच, वहाँ पर मैं अगर ये डिफरेंस देखता हूँ तो वहाँ पर सबसे ज्यादा भाषा कौन सी बोली जाती है पूरे के पूरे बेल्जियम के अंदर? डच लैंग्वेज ज्यादा बोलने वाले। तो अगर डच बोलने वाले ज्यादा हैं तो मेजोरिटी किन की है? डच। किन किन भाषा की? अच्छा, एक और तीसरी भाषा भी थी यहाँ पर जो बोली जा रही थी, वो बहुत कम थी। एक और भाषा यहाँ पे बोली जाती थी, जर्मन लैंग्वेज।
अब एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और एक स्टेट गवर्नमेंट होती है। इसी तरीके से बेल्जियम के अंदर भी अपने कैपिटल सिटी के अंदर दूसरी तरह की गवर्नमेंट चलती थी। और ये दूसरी कैपिटल का नाम क्या था? ब्रसेल्स। ब्रसेल्स के अंदर अगर आप देखेंगे तो ब्रसेल्स के अंदर कौन सी भाषा ज़्यादा मेजोरिटी में बोली जा रही थी? फ्रेंच। तो जब यहाँ गवर्नमेंट बननी थी सिटी के अंदर, तो अगर बेल्जियम के अंदर फ्रेंच लोग डिसाइड कर लें कि हम लोग ही पावर में रहने वाले हैं, so the people who are living in that capital will be governed by the French majority people. But यहाँ पर एक केस अलग होगा। आपने यहाँ ये पूरा समझ आ गया, हमने बेल्जियम को कंप्लीट ऑल एंड ऑल समझने की कोशिश कर ली है। अब अगर मैं श्रीलंका के केस में आके देखता हूँ तो यहाँ सिन्हाला स्पीकर हैं और तमिल स्पीकर हैं। यहाँ भी कुछ रीजन्स हैं, जैसे कि नॉर्थ ऑफ श्रीलंका, अगर मैं देखूँ किसका, north of Sri Lanka is dominated by whom, किनके द्वारा डोमिनेट किया जा रहा है? तमिल स्पीकर्स के द्वारा। जैसे जाफना हम बोलते हैं, जाफना नाम की एक जगह है श्रीलंका के अंदर, वो मेजॉरिटी तमिलियंस के द्वारा है। और तमिल्स में भी दो तरह के तमिल हैं, तमिल्स भी एक श्रीलंकन तमिल्स हैं और एक इंडियन तमिल्स हैं। इंडियन तमिल्स कौन से तमिल हुए?
जो इंडिया से माइग्रेट
जो इंडिया से माइग्रेट नहीं किए थे, जिनको ब्रिटिशर्स रूल के टाइम पर इंडिगो प्लांटेशंस के लिए ब्रिटिशर्स जबरदस्ती तमिलनाडु से श्रीलंका लेके गए थे for their labour work, but independence के बाद वो लोग वहीं रह गए। अब मैं एक मोटा माटी एक बात बताता हूँ, श्रीलंका में होता क्या है कि श्रीलंका के लोग जो मेजॉरिटी में थे वो डिसाइड करते हैं कि वो रूल्स या फिर रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे on the behalf of language, क्योंकि ये क्या करते हैं कि ये ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर देते हैं। इसको क्या कर देते हैं बेटा, किसको?
ऑफिशियल लैंग्वेज सिंहाला।
अब ऑफिशियल लैंग्वेज जब सिन्हाला डिक्लेयर कर दी जाती है तो प्रॉब्लम क्या है? कर दी तो कर दी। इंडिया में कितनी ऑफिशियल लैंग्वेज है हमारे पास और शेड्यूल लैंग्वेज कौन बताएगा? लगभग 22 लैंग्वेज भारत के अंदर आपके अलग-अलग क्षेत्रों के अनुसार लोगों की सहूलियत का ध्यान रखते हुए आपके कामकाज की भाषा रखी गई है। 21 शेड्यूल लैंग्वेज प्लस हिंदी। समझे मेरी बात? लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। आप कहोगे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई लैंग्वेज किसी को इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस कैसे दे सकती है? लैंग्वेज आपका सबसे बड़ा टूल होता है किसी भी पर्टिकुलर एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए, किसी भी जगह के रिसोर्स को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। जैसे कि सपोज कीजिए कि मैं यूपीएससी का पेपर लिखता हूं, पर यूपीएससी का पेपर मैं देता हूं आपको, आपने यूपीएससी का पूरा सिलेबस पढ़ा है, प्रॉब्लम बस ये है कि मैं पेपर चाइनीज में दे रहा हूं।
Will you be able to clear that exam? But the person who knows the Chinese, he will be through the exam completely. होगा नहीं होगा? So it will be unfair for those who are speaking Hindi और who are learning in a Hindi language. तो ये एक डिसएडवांटेज आएगा कि नहीं आएगा? ज़्यादा से ज़्यादा समय के साथ मैं देखूँगा तो मेरी जो राज्य व्यवस्थाएँ हैं या प्रशासन है उनमें ज़्यादातर किन लोगों की नियुक्तियाँ होंगी ना, जो भाषा चाइनीज जान रहे होंगे। मैं उस एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, वो जो चाइनीज भाषा समझने वाले लोग होंगे उनकी संख्या मेरे प्रशासन में बढ़ती रहेगी। प्रशासन का काम क्या होता है? कानून को लागू कराना। वो अपनी आइडियोलॉजीज को भी वहाँ पर लेके जा सकते हैं, वो अपने स्पेसिफिक ग्रुप्स के लोगों के लिए फेवर कर सकते हैं। होगा कि नहीं होगा ऐसे? मैं आपके कॉलेजेस में, आपके स्कूल्स में लैंग्वेज बैन कर दूँ और मैं कहूँ कि सिर्फ मैं चाइनीज में पढ़ा रहा हूँ, तो मैं एज ए कम्युनिटी ज्यादा ग्रो करूँगा and you people who are speaking in Hindi, you will not grow at the same pace that I am growing with. और मेरे को अपॉर्चुनिटीज भी ज्यादा मिलेंगी, मेरे को सैलरी भी अच्छी मिलेगी, मेरे को पैसा भी अच्छा मिलेगा, है कि नहीं है? So in a similar way they push the language Sinhala to be the official language in the Sri Lanka. उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चेंजेस किए और ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी सिन्हाला को। तो तमिलियंस को प्रॉब्लम हो गई। तमिलियंस ने ये बोला कि on our part this is not fair, अगर ऐसा हुआ या ऐसा चलता रहा तो हम तमिलियंस को जॉब्स नहीं मिलेंगी, हम लोग पढ़ा कैसे पाएँगे अपने बच्चों को अपनी नेटिव लैंग्वेज के अंदर। सो, उन्होंने कई बार कोशिश भी की, उन नेताओं को भी जिताया जो सिन्हाला मेजॉरिटी पार्टी से थे, उनको भी वोट दिया इस आस में कि तमिल को भी एक ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दे दिया जाएगा और उनको भी वो मौका मिलेगा। But they started to feel like a apartheid. उनके साथ कहीं ना कहीं एक दोहरा मानदंड अपनाया गया। इसको लेकर तमिल लोग मिलिटेंसी कर देते हैं। आपने प्रभाकरन का नाम सुना होगा, जो Rajiv Gandhi famous bomb blast जो हुआ था, जिसमें हमारे यहाँ से सेना जाती है, एक ग्रुप आपने सुना होगा एलटीटी, जिसे हम लिट्टे भी बोलते हैं, आपके लिबरेशन तमिल जो आर्मी है, वो आपके कोर्स बुक में भी है, डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अभी आपका एग्जाम है तो मैं आपको बिल्कुल डिटेल में तो नहीं पढ़ा सकता। मैं आपको गो थ्रू करने की कोशिश करूँगा कि कोर्स से हम पूरा का पूरा निकल के आ जाएँ। अभी भी मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, बस आपको याद दिला रहा हूँ ताकि आप आंसर्स के थ्रू निकल आओ। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो ये एलटीटी ग्रुप बनता है, ये आ, सरकार के खिलाफ कई सारी झड़पें होती है, बहुत ज्यादा वायलेंस होता है, क्योंकि ये जो मूव था ये एक मेजोरिटिज्म का मूव था। क्या था बेटा? मेजोरिटिज्म का। ये मेजोरिटिज्म का मूव था, मूव था जिसकी वजह से तमिलियंस अपने आप को डिप्राइव्ड फील कर रहे थे। They feel the apartheid in the particular class और the state of the Sri Lanka.
So they started to do the violence. क्या हुआ? पूरा इकोनॉमी बर्बाद हो गया। आज भी आप देखेंगे श्रीलंका चरमराया हुआ है, श्रीलंका की इकोनॉमी डूबी हुई है। ये मैं ये नहीं कह रहा कि उसकी वजह से है, but it could be one of the reasons, because बहुत साल तक वहाँ पर इनस्टेबिलिटी रही है। अभी भी कुछ हिस्सों में या कुछ बिट्स एंड पार्ट्स में श्रीलंका के साथ ये होता है। तो हमने यहाँ देखा कि यहाँ क्या हुआ है, मेजॉरिटी ने अपने राइट्स का इस्तेमाल किया, हालाँकि वो कॉन्स्टिट्यूशनली करेक्ट था, बट मैं अगर बात करूँ मॉरली इनकरेक्ट था। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनली सही किया बट मॉरली बहुत ज्यादा गलत था। क्या ऐसा होना चाहिए था? किसी के साथ ऐसा होना चाहिए था? नहीं हुआ। तो यहाँ पर हम देखते हैं वायलेंस होता है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग अपनी जानें गंवा देते हैं। So it would not be a ideal case of power sharing, क्योंकि हम पावर शेयरिंग की बात कर रहे हैं ना। पावर कहाँ से आएगी? रिस्पॉन्सिबिलिटीज के थ्रू, अपॉर्चुनिटीज के थ्रू। तो वो जॉब अपॉर्चुनिटीज या फिर वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो यहाँ तमिलियंस को नहीं मिली, जिनके लिए उन्होंने फाइट किया, यहाँ पूरा का पूरा लड़ाई हो जाता है, वायलेंस हो जाता है। So this will not be an ideal case. Ideal case कौन सा है? बेल्जियम का। बेल्जियम का क्यों है? क्योंकि यहाँ क्या हुआ कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट वहाँ पर बनती थी, वहाँ पर डच लोगों ने क्या किया कि इक्वल सीट शेयरिंग कर ली, किनके साथ? फ्रेंच पीपल्स के साथ। मतलब अगर 100 सीट है पूरे देश के अंदर, जैसे हमारे यहाँ एमपी या लोकसभा की सीट होती है, तो बेल्जियम में भी कोई सीटिंग अरेंजमेंट ऐसा ही रहा होगा। तो उन सीटिंग अरेंजमेंट्स में उन्होंने क्या कर लिया कि 100 में से 50 एमपी चुन के आएँगे किनके? डच भाषा बोलने वालों के, और 50 एमपी किसके चुन के आएँगे? फ्रेंच। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि लेजिस्लेचर, आपने तीन चीजें पढ़ी होंगी, आपने पढ़ा होगा एग्जीक्यूटिव्स, जुडिशरी एंड लेजिस्लेचर। जो ये लेजिस्लेचर होता है ये बेसिकली वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं हमारे, जो देश के कानून और संविधान के अंदर बदलाव लाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। आपके संसद बनी है अभी दिल्ली में, उसके अंदर भी क्या हो रहा है, वहाँ पर कानून बनाने का काम किया जाता है। और कानून कब बनेंगे? जब वहाँ देश के हर हिस्से, हर वर्ग से एक व्यक्ति बैठा होगा। और मैं जब वर्ग की बात करता हूँ तो मेरा कहने का मतलब है वो जाति, किसी रीजन और हर एक स्पेसिफिक लोकेशन से है। तमिलनाडु से भी कुछ एमपी चुन के आते हैं, कुछ मध्य प्रदेश से भी आते हैं, कुछ झारखंड से भी आते हैं, कुछ बिहार और मिजोरम, आसाम, अलग-अलग जगहों से एमपी चुने जाते हैं और दिल्ली में बैठते हैं। फिर जब वो दिल्ली में बैठे एमपी होते हैं, उनमें से कुछ एमपी, अ, आपके मेजोरिटी ग्रुप्स में भी होते हैं, Hindus and Muslims. I am not dividing the India, but just I am for the sake of the knowledge I am telling it to you. उसमें से फिर Dalit, OBC and general categories के भी लोग होते हैं। तो जो भी कानून बनता है वो डाइवर्सिटी को कहीं ना कहीं एक्यूमुलेट करता है, वो हमारे देश की विभिन्नताओं को जोड़ता है और हमारे देश के अंदर बने कानून की एक्सेप्टेबिलिटी को बढ़ा देता है। मतलब कि अब जो ये कानून लागू होगा इसमें हर एक व्यक्ति को रिप्रेजेंटेशन दिया गया था और हर वर्ग से आदमी चुन के आया है, तो उस आदमी की सहमति भी इस कानून के बनने में रही होगी।
So it is, it will become easier for people to accept the change. Otherwise अगर मैं लोगों को ना मानूं, सपोज करो ये सिन्हाला मेजोरिटी के लोग वहाँ बैठे हुए हैं और वो अपनी सीट शेयरिंग के हिसाब से अपने रूल बना ले रहे हैं और वो डिसाइड करते हैं कि सिन्हाला ऑफिशियल लैंग्वेज हो गई, तमिलियंस अपने आप में, तो ऑटोमेटिकली यहाँ वायलेंस होगा, बिकॉज इक्वल रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला। अगर इन लोगों का भी रिप्रेजेंटेशन होता और इनकी भी बात सुनी जाती तो तमिल को भी अकोमोडेट करके वो इस वायलेंट क्लैश को रोक सकते थे, पावर शेयरिंग बेहतर हो सकती थी, but it was not the case in the Sri Lanka. But Belgium में क्या होता है, वो थोड़े से अपने आप में सहिष्णुता दिखाते हैं, टॉलरेंट हो जाते हैं, और वो स्टेट में कौन, डच लोग, और ब्रसेल्स की कैपिटल गवर्नमेंट के अंदर फ्रेंच लोग इक्वल सीट शेयरिंग कर लेते हैं इन द पावर। मतलब पावर शेयरिंग जो होती है वो बेल्जियम और श्रीलंका में आपको समझ आ गई होगी। ये एक आइडल केस है जहाँ अकोमोडेशन होता है, जहाँ हम कॉन्फ्लिक्ट को रोक सकते हैं। अगर हम लोग अच्छी पावर शेयरिंग करें, एक आइडल पावर शेयरिंग करें, तो कॉन्फ्लिक्ट रुकेगा कि नहीं रुकेगा? यहाँ तक बताओ, किसी को क्या नहीं समझ आया? अगर किसी को कोई डाउट है तो फिर मैं आगे बताऊँ। एक चीज जो यहाँ पे मिस हुई है उसको दोबारा देख लेते हैं। दो क्वेश्चन जो यहाँ से आए थे, पहला ये कि श्रीलंका कब इंडिपेंडेंट हुआ? 1948। सिन्हाला कब ऑफिशियल लैंग्वेज बनी?
Nineteen fifty six.
1956। दोनों तमिल और सिन्हाला के बीच में क्या हुआ? सिविल वॉर। क्या हुआ बेटा? सिविल वॉर क्या होता है? ये वो एवेंजर्स वाला नहीं है, वो जो क्या होता है, वो कौन है वो? नहीं, लीव इट, लीव इट। मैं यहाँ बात कर रहा हूँ सिविल वॉर। सिविल वॉर क्या होता है? गृह युद्ध। सिविल वॉर को हम क्या बोलते हैं बेटा? गृह युद्ध। मतलब युद्ध हो रहा है, लड़ाई हो रही है, पर किसी दूसरे देश के साथ नहीं हो रही है। यहाँ अपने ही देश के लोग अपने ही देश के दूसरे लोगों से लड़ रहे हैं। इसी सिचुएशन को हम क्या बोलेंगे बेटा? सिविल वॉर। क्या बोलेंगे? तो श्रीलंका में क्या हो जाता है? Civil war. शुरू में वो कोशिश करते हैं कि उनको उनके राइट्स दे दिए जाएँ, पर जब ऐसा नहीं होता तो eventually what they will do, they go for a civil war. और बहुत ही वायलेंट क्लैशेस होते हैं, कुछ ग्रुप्स बन जाते हैं, मिलिटेंट ग्रुप्स बन जाते हैं। इंडिया में भी तो कुछ मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, किन्हीं के नाम बता सकते हो? इंडिया में एक जगह है जिसको हम बोलते हैं रेड कॉरिडोर। चलिए अभी आपके परिप्रेक्ष्य में नहीं आएगा, पर इसको ध्यान रखते हैं। बेल्जियम ने क्या किया? अकोमोडेशन किया। अकोमोडेशन कैसे किया बेटा? ये चार बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस लेके आया। कब से कब तक? 1970 से 1993 के बीच में ये कुछ बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस को रिजल्ट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है?
Ninety three.
What will happen?
First change will be के जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और जो स्टेट गवर्नमेंट है उसमें जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो नेता हैं, जो कानून बनाने वाले लोग हैं, उनमें इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगा फ्रेंच लोगों का और उतना ही डच लोगों का, और जर्मन लोगों को भी एक अच्छे प्रोपोर्शन में रिप्रेजेंटेशन दे दिया जाता है। सिमिलरली ब्रसेल्स के अंदर बनने वाली गवर्नमेंट भी ऐसा ही करती है, वहाँ पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन देती है अपने नॉमिनेटेड या सॉरी नॉमिनेटेड नहीं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को। दूसरा काम जो वो करते हैं वो ये होता है कि यूजुअली आप देखेंगे जब पावर का डिवीजन होता है तो उस डिवीजन ऑफ पावर में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ज्यादा पावर होती है और स्टेट पावर के पास, स्टेट गवर्नमेंट के पास कम पावर होती है। यहाँ पर ये क्या कोशिश करते हैं कि they give more power, more and more power taken from the central government and given to the state government. So अब जब पहले के केस में क्या था कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो थी वो सबॉर्डिनेट कर रही थी स्टेट गवर्नमेंट को, अब ये इसका सबॉर्डिनेट नहीं रहता स्टेट गवर्नमेंट, ये भी इंडिपेंडेंटली एक इक्वल गवर्नमेंट की तरह काम करता है। इसके भी अपने लेजिस्लेचर और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से स्टेट गवर्नमेंट ज्यादा अथॉरिटी रख लेती है। साथ के साथ एक और चीज का वहाँ पर इन्वेंशन हमें देखने के लिए मिलता है, वो क्या है? कम्युनिटी गवर्नमेंट। एक नया लेवल ऑफ गवर्नमेंट आप देखेंगे, कौन सा बेटा? कम्युनिटी गवर्नमेंट। कम्युनिटी गवर्नमेंट का क्वेश्चन मैंने बताया पिछले आने वाले सालों में सबसे फेवरेट क्वेश्चन है बोर्ड का। कम्युनिटी गवर्नमेंट पे या तो एमसीक्यू में क्वेश्चन दे देगा या क्वेश्चन दे देगा आपको कहाँ पर, टू मार्क्स के क्वेश्चंस में। इनफैक्ट कई बार एक बार मैंने देखा था कि थ्री मार्क्स के क्वेश्चन में भी कम्युनिटी गवर्नमेंट का क्वेश्चन उन्होंने रखा हुआ था। कम्युनिटी गवर्नमेंट क्या है? कम्युनिटी गवर्नमेंट बेसिकली जहाँ ये कुछ पर्टिकुलर स्पेसिफिक ग्रुप हैं जो लैंग्वेज के बेस पे डिवाइडेड है, जहाँ फ्रेंच, जर्मन और डच लोग हैं, तो अपने कम्युनिटी के बच्चों को किस पर्टिकुलर लैंग्वेज में पढ़ाया जाना चाहिए, किस कोर्स बुक को रखना चाहिए, उनके एजुकेशन से लेकर उनके कल्चर, क्योंकि लैंग्वेज जो है वो कल्चर भी बिल्ड करता है। जब आप एक लैंग्वेज बोलते हो तो उन लोगों का कल्चर भी दूसरे तरह के लैंग्वेज बोलने वालों से थोड़ा डिफरेंट होता है। तो अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए और प्रिजर्व करने के लिए ये कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई है। उनको स्पेसिफिक्स दे दिया गया है कि एजुकेशन के मामले में या कल्चरल मैटर्स में जो डिसीजंस होंगे वो उन कम्युनिटी के कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास होंगे, ना कि किसी स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट कोई भी इंटरफेयर नहीं करेगी। कौन करेगा? सीधा सीधा डिसाइड कम्युनिटी कम्युनिटी गवर्नमेंट ही डिसाइड कर सकती है। तो ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बार-बार आया है। इनफैक्ट हेडक्वार्टर भी पूछा गया है किस चीज का? ब्रसेल्स में एक हेडक्वार्टर है, किस चीज का हेडक्वार्टर है भाई? किस चीज का हेडक्वार्टर है? यूरोपियन पार्लियामेंट। आपने सुना होगा यूरोपियन यूनियन का। क्या सुना होगा बेटा? यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन क्या है?
ये ग्रुप है ऑफ डिफरेंट कंट्रीज, इनकी अपनी एक पार्लियामेंट है जहाँ वो डिसीजन लेते हैं related to the European Union के हमें कैसे ट्रेड या फिर अपने आप को प्रोटेक्ट या जैसे भी उनके वो रूल्स होते होंगे, उनका जो हेडक्वार्टर है वो भी कहाँ पर प्लेस्ड है बेटा? Brussels. This is also और can be a question of 1 marks from this particular question. I hope हमें ये समझ आ गया है अकोमोडेशन और मेजोरिटिज्म वाला केस। आपसे वो पूरा डिफाइन भी करा सकता है that define majoritism and how it is not an ideal case for the power sharing, और define accommodation that how this could be a good option for power sharing और an ideal case for power sharing and in, in which country it occurs. ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आप एक बार इसको फ्रंट टू लास्ट पढ़ चुके हैं और लास्ट टू फ्रंट भी आप इसको पढ़ चुके हैं। I hope इसमें कोई डाउट नहीं होगा। थोड़े बहुत जो मेमोनिक्स छूट गए हैं वो आपको डिस्क्रिप्टिव जाकर अपने चैप्टर को एक बार पढ़ लें या उन क्वेश्चंस को ही कर लें तो आप इसे कर पाएँगे, हो जाएगा। अब इसमें एक पोर्शन और बचता है मेरा, वो पोर्शन है कौन सा? कंप्लीट हो जाएगा ना, हाँ ठीक है, लीव it. समझ तो आ गया था ना जो हम लोगों ने बनाया था। अब अगला आता है कि what are the different arrangement of power sharing. ये क्वेश्चन 4 नंबर में बार-बार आया है, different arrangement of power sharing. चलो, different arrangement of power sharing, पहला कौन सा हो सकता है अरेंजमेंट बताओ? आपने 4 तरह के डिफरेंट अरेंजमेंट्स पढ़े होंगे, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और, और कौन सा है?
Different levels of government.
Different levels of government.
Power sharing among the different social groups.
Power sharing among government. Social group.
आपके बुक में 4 चीजें हैं। पहली है among different organs of the government, second है among government at different levels, among different social groups, and last political parties, pressure groups and movements. तो पहला है among different organs of, among different organs of government. इसका क्या मतलब हुआ? गवर्नमेंट के कितने ऑर्गन्स हैं अगर मैं बात करूँ तो?
Legislature.
3 है। फर्स्ट लेजिस्लेचर, मैं इसको अभी शॉर्ट में लिखता हूँ, then executive, then judiciary.
जुडिशरी की जब मैं बात करता हूँ तो जुडिशरी को और लेजिस्लेटिव को, एग्जीक्यूटिव को जुडिशरी में मींस बेसिकली जो पावर का डिवीजन है वो तीन डिफरेंट ऑर्गन्स के बीच में है और कोई भी एक गवर्नमेंट का ऑर्गन दूसरे ऑर्गन से सुपरसीड नहीं करता, they are at the same level. इसी को हमने हॉरिजॉन्टल पावर शेयरिंग भी कहा है या शेयरिंग ऑफ पावर। हॉरिजॉन्टल देखा हो ना, मैंने कहा कि जितनी पावर लेजिस्लेचर के पास है अपने मुद्दों में उतनी ही एग्जीक्यूटिव के पास है अपने मुद्दों में और उतनी ही है जुडिशरी के पास। आपको ना समझ आए तो लेजिस्लेचर बेसिकली हमारी पार्लियामेंट से जुड़े लोग होते हैं। कौन है बेटा? पार्लियामेंट। और पार्लियामेंट के पास क्या काम है? To make policies and laws, है ना। एग्जीक्यूटिव की मैं बात करूँ तो एग्जीक्यूटिव में क्या है? एग्जीक्यूटिव्स के अंदर होता है टू इंप्लीमेंट द लॉ। क्या होगा? To implement the laws and policies. ये जो लॉज एंड पॉलिसीज आपके पार्लियामेंट के अंदर बनाई गई थी एमपीज के द्वारा या एमएलएज के द्वारा किन्हीं अदर केसेस में, स्टेट गवर्नमेंट के केस में, तो ये पार्लियामेंट के द्वारा बनाई गई पॉलिसीज को लागू कराने का काम किनका है? एग्जीक्यूटिव्स। एग्जीक्यूटिव्स जैसे कौन-कौन हो सकते हैं एग्जीक्यूटिव? प्रेसिडेंट हो सकता है, पीएम हो सकता है, कैबिनेट मिनिस्टर हो सकते हैं। ये सभी लोग कौन है? They are the part of executive. Judiciary की मैं बात करता हूँ तो जुडिशरी क्या करती है?
Pass law.
Interpret the law. Interpret the law मतलब कानून की व्याख्या क्या सही है और क्या गलत है उसको बताने का काम जुडिशरी ही करेगी। संविधान को पूरी तरीके से बताने, समझाने और सही गलत के बीच में, कभी इन दोनों के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाए तो बीच में रेफरी का काम करेगा कौन? जुडिशरी। अगर लेजिस्लेटिव कोई ऐसा कानून बना देती है जो संवैधानिक रूप से सही नहीं है तो जुडिशरी उस कानून को नलीफाई कर सकती है। अगर एग्जीक्यूटिव कोई ऐसा काम करे जो अंडर द लेजिस्लेचर या कॉन्स्टिट्यूशन करेक्ट नहीं है तो लेजिस्लेचर उस पर भी एक्शन ले सकते हैं। इनफैक्ट जुडिशरी के पास अगर कोई जाए तो जुडिशरी भी एक्शन ले सकती है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि हर एक सिस्टम दूसरे सिस्टम पर एक चेक रखे हुए, वो उसकी पावर को कंट्रोल कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? क्योंकि अगर मैं लेजिस्लेचर की पावर देखूँ तो उसके पास एक तरीके से अनलिमिटेड पावर हो सकती है, वो संविधान में कुछ भी लिख सकता है, पर संविधान में वो हर एक चीज नहीं लिख सकता, उसके रूल हैं किस तरीके से कोई चेंज होगा, कितनी मेजोरिटी और माइनॉरिटी से होगा, और वो कानून अगर वॉयलेट करेगा कॉन्स्टिट्यूशंस के किन्हीं आइडल्स को या किन्हीं पर्टिकुलर स्पेसिफिक मेमोनिक्स को, so judiciary will make it null and void.
इसी तरीके से जुडिशरी की पावर ओवर पावर होने लगे तो एग्जीक्यूटिव्स और लेजिस्लेचर मिलके क्या करेंगे? इंपीचमेंट कर देंगे जुडिशरी के अंदर बैठे हुए जज का कि तू गलत कर रहा है, उसको हटा देंगे। तो इसी को हमने system of check and balance भी बोला है। यहीं से आपका chapter number one chapter number two से जुड़ जाता है। यहीं से आपका chapter number one chapter number two से जुड़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो ये different arrangement of power sharing है, फेडरलिज्म भी एक तरह का एक टाइप ऑफ पावर शेयरिंग ही है। I think I am clear with among different organs of government. Clear है ये पॉइंट? अगला बताएँ, सेकंड क्या था बच्चे?
Power sharing among governments at different levels.
Power sharing among
Governments at different levels.
governments at different levels.
फिर वहाँ से क्लोज कर
Okay, power sharing among
Governments at different levels.
governments at
Different levels.
at different levels. कितने तरह के लेवल्स होते हैं हमारे गवर्नमेंट के? There are basically three types of level. First level is central government, state government
Local government.
और लास्ट Local government.
Local.
इस तरह के पावर शेयरिंग के मॉडल में होता क्या है कि कुछ लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स होते हैं, उन सब्जेक्ट्स पर कानून और पॉलिसी बनाने की कुछ इंडिपेंडेंस मिली होती है किन्हीं स्पेसिफिक गवर्नमेंट्स को। तो किस गवर्नमेंट के पास कौन से तरह के कानून को बनाने का हक है वो डिसाइड करता है उस पर्टिकुलर लेवल पर बैठी हुई गवर्नमेंट की पावर को। कुछ सब्जेक्ट हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं, कुछ सब्जेक्ट हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के हैं, और कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जो स्टेट गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट को भी हैंडल करने के लिए देती है फॉर the ease और the convenience of the administration. So India में तीन लेवल्स पर गवर्नमेंट पाई जाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसको हम यूनियन गवर्नमेंट भी बोलते हैं। जैसे अगर मैं आपके, अ, इन कॉन्टेक्स्ट बात करूँ, जैसे आपके अभी प्रेजेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट में पीएम है, पीएम का नाम है आपके प्रधानमंत्री मोदी जी, वो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट में है एग्जीक्यूटिव हेड। स्टेट गवर्नमेंट है आपके सीएम, और लोकल गवर्नमेंट में कौन होता है?
पक्का? प्रधान। अच्छा। और? ठीक है। हाँ मतलब आप समझ सकते हैं, कहीं प्रधान बोलते हैं, कहीं सरपंच बोलते हैं that's all together different but जिला परिषद अभी कि ने बोला था यहाँ से। बोला था? हाँ। तो जिला परिषद की वो जो गवर्नमेंट फॉर्मेशन होती है, वो आप मेरी बात ध्यान से सुनेंगे कि नहीं? मैं कह रहा हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, स्टेट गवर्नमेंट हो गई और लोकल गवर्नमेंट हो गई। यहाँ पर भी पावर डिस्ट्रीब्यूशन आपको देखने के लिए मिलेगा। I hope मुझे इससे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं होगी, इतने में हम लोग समझ जाएँगे। थर्ड पॉइंट किस चीज़ के लिए है?
Power sharing over different social group.
Among social social groups. कौन कौन से सोशल ग्रुप्स हैं बेटा? किन सोशल ग्रुप्स की हम बात कर रहे हैं?
Linguistic
अभी एक हमने बताया है, कौन सा एग्जाम्पल मिला है कि नहीं? कौन सा? कम्युनिटी गवर्नमेंट। कम्युनिटी गवर्नमेंट इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। कहाँ पर देखिए हमने कम्युनिटी गवर्नमेंट का example in Belgium. Social groups का मतलब क्या है कि समाज और हमारे हमारी सोसाइटी या हमारे कंट्री के अंदर बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के लोग रह रहे होते हैं इन अ ग्रुप। लाइक किसी एक स्पेसिफिक बिलीफ या स्पेसिफिक लैंग्वेज या स्पेसिफिक रीजन को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ लोग होते हैं। उन लोगों को भी हमारे पावर शेयरिंग के अंदर कुछ ना कुछ डिस्ट्रीब्यूशन मिला होता है, जिसकी वजह से वो अपने किन्हीं स्पेसिफिक मैटर्स को लेकर अपने डिसीजंस अपने आप ले सकते हैं। जैसे कम्युनिटी गवर्नमेंट के अंदर हमने देखा कि उनकी एजुकेशन, उनके अपने खुद के कल्चर, उनसे रिलेटेड जितने भी मैटर हैं उनमें जो डिसीजन मेकिंग होगी वो किसकी होगी बेटा? कम्युनिटी गवर्नमेंट की होगी। इसका एक एग्जांपल आप देख सकते हैं कि in India Muslim community has a separate Waqf board to decide. So similarly हम देख सकते हैं कि सोशल ग्रुप्स को भी कुछ ना कुछ पावर दी जाती है so that they can decide their own. इतना समझ आ गया। तीसरा और फोर्थ और लास्ट क्या है? पॉलिटिकल पार्टीज, प्रेशर ग्रुप्स, ये क्या है? प्रेशर ग्रुप्स कुछ ऐसे लोग होते हैं जो किन्हीं स्पेसिफिक पॉलिसीज का विरोध करते हैं। अगर गवर्नमेंट कोई ऐसी स्पेसिफिक पॉलिसीज बना दे जो किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप या सेक्शन को समझ ना आए, तो वो उस सेक्शन के लोग मिलकर एक पॉलिटिकल एजिटेशन करें और उस पॉलिटिकल एजिटेशन से क्या कोशिश करें कि वो जो कानून बने हैं उनको वापस ले लिया जाए। सो, ऐसा कोई भी एक्शन, ऐसा कोई भी एक्शन अगर किन्हीं के द्वारा किया जाता है तो वो आएगा किसके अंडर बेटा? प्रेशर ग्रुप्स। क्योंकि आप सोचें at the end of the day हमारे इंडिया में पाँच साल में एक बार इलेक्शन होता है।
तो पाँच साल में पॉसिबिलिटी होती है कि सरकार बदलने की ताकत लोगों के पास है और लोग अपने आप में एक वोट बैंक है। अगर सरकार कोई ऐसा कानून बनाए और लोग ऐसी भीड़ या संख्या में इकट्ठे हो जाएँ जिससे सरकार को इस बात का डर हो कि मेरी गवर्नमेंट शायद रिपीट ना हो पाए, तो वो उन पॉलिसीज को वापस लेने के लिए प्रतिबद्ध होगी कि नहीं होगी। सो, इस तरह का ग्रुप मेकिंग, इस तरह की सोशल गैदरिंग करके किन्हीं पॉलिसीज को विरोध करना is a type of pressure group. इतनी बात समझ आ गई। Let's move on to the next chapter and the next chapter is federalism.
Federalism.
Federalism अभी हमने पावर शेयरिंग के अरेंजमेंट में पढ़ा था, जब हमने बेल्जियम और श्रीलंका का केस देखा, बेल्जियम और श्रीलंका का हमने केस देखा था, तो जब मैं बेल्जियम की बात कर रहा था तो बेल्जियम में तीन तरह की गवर्नमेंट्स की मैंने बात की थी। एक गवर्नमेंट थी सेंट्रल गवर्नमेंट, या मैं जिसको क्या भी बोल सकता हूं, यूनियन गवर्नमेंट में बोल सकता हूं, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर यूनियन गवर्नमेंट।
Union
दूसरी स्टेट गवर्नमेंट, और तीसरी मेरे पास कौन सी थी?
local.
बेल्जियम की बात होगी तो कम्युनिटी गवर्नमेंट है मेरे बच्चे, कम्युनिटी गवर्नमेंट। जैसे साइंस में पढ़ते हो ना, वहाँ भी कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, तो यहाँ का कॉन्सेप्ट ये है बच्चे। एक बार ये समझ आ गया ना, चैप्टर क्रैक हो जाएगा। जब मैं फेडरलिज्म की बात कर रहा हूँ तो सारी बात यहीं आ जाएगी। फेडरल स्ट्रक्चर का अपोजिट या फिर मैं कहूँ उसी के पैरेलल एक होता है यूनिटरी। क्या होता है बेटा? यूनिटरी का एग्जाम्पल हम देखें तो श्रीलंका है। श्रीलंका क्यों यूनिटरी गवर्नमेंट का एक एग्जाम्पल है? क्योंकि यहाँ सिर्फ वन लेवल ऑफ गवर्नमेंट है। कितनी? One level of government. अगर मेरे पास दो या दो से अधिक, टू और मोर, टू और मोर लेवल ऑफ गवर्नमेंट अगर मेरे पास एग्जिस्ट करती है तो दो या दो से अधिक लेवल ऑफ गवर्नमेंट मेरी कहलाएगी फेडरलिज्म। समझे मेरी बात? जो 1993 में बेल्जियम में हुआ, कुछ चेंजेस किए थे ना उन्होंने 1993 में उनका लास्ट चेंज हुआ था। मैंने कहा था चार बड़े संविधान के अंदर बेल्जियम ने बदलाव लाए, कब से कब के बीच?
1970 से 1993 के बीच में चार बड़े चेंजेस आए। आखिरी चेंज जब आया तो उस लास्ट चेंज के आने के बाद ही आपकी कम्युनिटी गवर्नमेंट या मैं कहूँ स्टेट गवर्नमेंट एक पूरे फुल फॉर्म में आई। गवर्नमेंट पहले भी एग्जिस्ट कर रही थी, स्टेट गवर्नमेंट वहाँ पहले भी थी, पर स्टेट गवर्नमेंट सबॉर्डिनेट थी किसकी? सेंट्रल गवर्नमेंट के। स्टेट गवर्नमेंट किसकी सबॉर्डिनेट है? सेंट्रल गवर्नमेंट की। अगर किसी भी चीज पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कह दिया, किसी कानून को बनाया स्टेट गवर्नमेंट ने और सेंट्रल गवर्नमेंट ने कह दिया यह कानून नहीं चलेगा, तो वो कानून by laws null and void हो गया। तो इसके पास तो अपनी कोई पावर नहीं है ना, ये सबॉर्डिनेट है ना सेंट्रल गवर्नमेंट के, और अगर ये सबॉर्डिनेट है टू द सेंट्रल गवर्नमेंट तो ये इंडिपेंडेंट नहीं हुआ, और इंडिपेंडेंट या सॉवरेन ना होने से मैं कह सकता हूँ कि ये फेडरलिज्म के अंदर ना। तो 1993 से पहले तक बेल्जियम एक फेडरल नहीं था, वो भी एक यूनिटरी था, यूनिटरी था। फेडरलिज्म कब काम आता है? जब सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी पावर्स गिव अप करे, स्टेट गवर्नमेंट्स को दे, और वो पावर्स इंडिपेंडेंट हो of the influence of the central government, then that particular arrangement of the power sharing will be known as the federalism. उसको हम क्या कहेंगे बेटा? फेडरलिज्म। श्रीलंका के अंदर क्या हुआ? सेंट्रल गवर्नमेंट थी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था और वहाँ पर बार-बार श्रीलंका के लोगों ने डिमांड की कि उनके रीजन की अपनी एक अलग स्टेट गवर्नमेंट बना दी जाए उन इलाकों में जहाँ पहले से ही तमिल भाषा बोलने वाले लोग मेजॉरिटी है, आप उन इलाकों में हमें इंडिपेंडेंस नहीं दे रहे, मत दीजिए, आप हमें हमारी सेंट्रल जॉब्स में, अ, तमिल लैंग्वेज को इंक्लूड नहीं कर रहे, मत कीजिए। बट अगर तमिल भाषा बोलने वाले एक बड़े बहुल इलाके के अंदर हम लोग हैं तो वहाँ पर बनने वाली सरकार को इंडिपेंडेंस मिलनी चाहिए, they should not be the subordinate to the central government. ये केस चल रहा था श्रीलंका के अंदर। मेरी बात समझ आ गई? आई कि नहीं आई? तो it was a unitary government in Sri Lanka and it was a federal government formed in a Belgium in year 1993। Clear है? ये कॉन्सेप्ट है फेडरलिज्म का। इसमें भी एक अलग क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन क्या हो सकता है? फेडरेशन भी दो तरह के हैं, coming together and holding together.
Coming together and holding together में डिफरेंस क्या है? कमिंग का मतलब कि अपनी मर्ज़ी से कुछ लोग आए, इकट्ठे हुए और एक देश बना गए। जैसे कि USA यूएसए में आज के समय 51 स्टेट्स है।
USA
कितने हैं बेटा? उनके यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट भी है, जिसके लिए प्रेसिडेंट चुना जाता है, और उनके अपने स्टेट गवर्नमेंट्स के अपने बायलॉज हैं जो किसी भी तरीके से इंडिपेंडेंट है to the list of central government. समझ आ गए? किसी एक स्टेट में वहाँ पर बंदूक कैरी करना लीगल है, कहीं पर यह लीगल नहीं भी है। कहीं पर डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया जाता है, कहीं पर नहीं भी किया जाता। कहीं पर मैरिवाना लीगल है और कहीं पर मैरिवाना लीगल नहीं है। कहां? यूएसए के अंदर। ऐसा कैसे हो पा रहा है? क्योंकि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉ बनाए होते तो हर स्टेट में वही लॉ चलता। ऐसा थोड़ी होता कि इन इन स्टेट में ये लॉ होता और दूसरे में कुछ और होता, ऐसा नहीं होता ना। तो कमिंग टुगेदर फेडरेशन वो होती है जहाँ अलग अलग स्टेट एंटिटीज मिलके साथ आए और मिलकर फिर अपनी एक स्टेट गवर्नमेंट या फिर एक सेंट्रल गवर्नमेंट को फॉर्म कर ले। So this is USA. Holding together क्या होता है कि एक देश है, एक सिंगल यूनिट है, फिर हमने इसमें से स्टेट्स बना दिए, है ना। इसको मैंने बोल दिया राजस्थान, इसको बोल दिया यूपी, इसको बोल दिया जम्मू एंड कश्मीर, इसको बोल दिया तमिलनाडु, ये हो गया कर्नाटका, ये हो गया महाराष्ट्र। तो यहाँ एक रोटी में से कुछ हिस्से किए गए हैं, मूल रूप से वो एक ही जगह का हिस्सा रहा होगा। तो ये होता है होल्डिंग टुगेदर। भारत इसका एक आइडल एग्जाम्पल है। इंडिया में कैसी फेडरेशन है बेटा?
holding
holding together. कैसी है बच्चे?
holding
holding together. अब आप पूछोगे सर हमने ऐसा क्यों नहीं किया? बेटा 1947 में हमारे देश का बंटवारा हुआ था, हम दो हिस्सों में टूट गए थे। आज के समय कहें तो तीन हिस्सों में टूट गए थे, पहला हिस्सा भारत और दूसरा पाकिस्तान। उसमें बहुत वायलेंस हम लोगों ने देखा, बहुत सारी जाने गए सिर्फ किसी एक धर्म के नाम पे होने पे, या दो धर्मों के, मैं एक की बात नहीं कर रहा हूँ, दो धर्मों के होने पे हमने वो डिवीजन अपने देश में देखा। तो जो संविधान निर्माता थे वो बड़े ही पेन में थे, उनको बड़ा ही इस बात का दर्द महसूस हुआ कि हमारा देश डिवाइड कर दिया जा रहा है दो सेक्शंस में, दो पार्ट्स में। इस बात को लेकर जब उन्होंने सोचा तो उन्होंने संविधान के अंदर कुछ ऐसे प्रोविजंस डाल दिए, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐसे प्रोविजंस डाल दिए कि उन्होंने भारत को बोला India that is Bharat shall be a union of state. हमारा पहला आर्टिकल, आर्टिकल नंबर वन क्या कहता है? कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल है ना, कॉन्स्टिट्यूशन का फर्स्ट आर्टिकल कहता है India that is Bharat shall be a union of state.
हमें एक यूनियन बता दिया गया, हम यूनियन है, मतलब एक ही शरीर का ऐसा हिस्सा है जिसको अलग नहीं किया जा सकता। तो हमने सेंटर को ज्यादा पावर दी और स्टेट को कम पावर दी। बट स्टिल भारत जो है on the basis of principle we are a federal state. हम अपने आप को on the basis of principle, जिस तरह के, अ, हमारे जो आदर्श हैं संविधान के अंदर, जिन आदर्शों पर हम चलते हैं, उसके बिहाफ पर हम कह सकते हैं कि इंडिया भी एक क्या है बेटा, एक फेडरल स्टेट है। पर कैसा स्टेट है? Holding Together federation state.
Together.
इतना डाउट क्लियर है? यहां तक किसी को कोई समस्या हो तो डाउट पूछो। अ, एक पोर्शन क्या रहता है हमारा, what are the features of federalism, ये क्वेश्चन आ सकता है, थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन हो सकता है कि आपके फेडरलिज्म के फीचर्स क्या है। फीचर्स क्या है फेडरलिज्म के, कोई बताएगा? It must have two और more level,
Two or more levels of government.
It should have two और मोर लेवल और
More Same citizen separate jurisdiction.
करेक्ट। सेकंड क्या है? Same citizens
Super authority of constitution.
and Separate jurisdiction, separate jurisdiction और
Superiority of constitution.
Superiority of constitution and Rigid constitution, dual Objectives.
Rigid constitution. Objective.
सब पढ़ दिया जितना कॉपी में लिखा था, सेपरेट लॉज। चलो पहले इतना कोई समझ लेते हैं, पांच is more than enough for us, but यहां से शुरू करते हैं। ये मैंने आपको अभी अभी समझाया था कि सबसे पहला फीचर क्या होगा फेडरलिज्म का, कि उसके कम से कम दो या दो से ज्यादा लेवल्स हमारे पास होने चाहिए। कौन से लेवल? जैसे स्टेट गवर्नमेंट और दूसरा union government. Are we clear with this? Do I have to repeat this? No ना? Okay. Same citizen and separate jurisdiction. शब्द को समझते हैं ज्यूरिडिक्शन। ज्यूरिडिक्शन मतलब कानून, है ना। जो लॉज होते हैं, अगर मैंने कोई क्राइम किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में किया है तो स्टेट गवर्नमेंट को ही मुझे वहां से ले जाना होता है। क्राइम मैंने कमिट किया यूपी में, गया मैं तमिलनाडु में, केस तो रजिस्टर हो जाएगा, बट स्टिल मेरे को हैंडओवर कहाँ करना पड़ेगा?
इन यूपी गवर्नमेंट के पास, क्योंकि मैं कमिट क्राइम वहाँ करके आऊँ। तो मेरा जुरिडिक्शन एक स्टेट स्पेसिफिक है। ये तो मैंने चलो एक कॉमन पर्सन के बारे में बात की। अब मैं जुरिडिक्शन की बात करता हूँ गवर्नमेंट के केस में, क्योंकि यहाँ पावर शेयरिंग गवर्नमेंट के बीच में हो रही है। ये इसको इसको छोड़ो, ये तो मैं कंफ्यूज करेगा, don't go with this. State government जो है वो अपने कुछ कानून या फैसले किन्हीं मुद्दों पर ले सकती है। जैसे एग्रीकल्चर एक ऐसा मैटर है जिस पर स्टेट गवर्नमेंट सेपरेटली अपने लॉज बना सकती है और उनको अपने स्टेट के अंदर इंप्लीमेंट करा सकती है। सेंट्रल गवर्नमेंट की एक स्कीम है किसान सम्मान निधि योजना, है ना। इसी तरीके से हो सकता है कि किसी दूसरे गवर्नमेंट ने भी इस किसान सम्मान निधि योजना के अंदर क्या होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट पीरियोडिकली दो दो हजार रुपए पूरे साल में छह हजार के को देते हैं, तीन तीन हिस्सों में वो देते हैं, हर चार महीने में दो हजार रुपये आपके पास आ जाते हैं किसान के पास किसान सम्मान निधि के थ्रू। ऐसी एक स्कीम मैं चाहूँ तो स्टेट गवर्नमेंट होते हुए मैं अपनी स्कीम बना लूँगा, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई भी इंटरफेयर नहीं होने वाला। मैं हो सकता है कि मैं कुछ और ज़्यादा सब्सिडी फर्टिलाइजर्स पे अपने किसानों को प्रोवाइड कर दूँ, हो सकता है कि नहीं स्पेसिफिक क्रॉप्स के लिए मैं जो मेरा गन्ना मूल्य है वो अलग हो जाए, क्योंकि जैसे देखेंगे तो हरियाणा में जो गन्ना मूल्य है वो थोड़ा ज़्यादा है, यूपी में जो गन्ने की कॉस्ट है वो कम है। तो ये स्टेट टू स्टेट वेरी कर रहा है कि नहीं कर रहा? क्यों? क्योंकि because each and every state has their own separate jurisdiction, फैसले लेने की क्षमता या काबिलियत या फिर उनके फैसले अलग अलग राज्यों में अलग अलग होंगे, सेम सिटीजन होंगे। तुम बिहार चले जाओ, बिहार के छपरा चले जाओ, बंगाल चले जाओ, मिजोरम चले जाओ, असम चले जाओ, आपके पासपोर्ट पे लिखा होगा एक ही कंट्री का नाम, that will be the India. आप सिटीजन इंडिया के ही रहोगे, बट अमेरिका में सिटीजनशिप्स भी स्टेट के अकॉर्डिंग होती है। सिटीजन ऑफ कैलिफोर्निया है ना, टेक्सास, नेवाडा, अलग अलग जगहों पे अलग अलग सिटीजनशिप होती है। डुअल सिटीजनशिप है, कुछ अलग कंट्रीज में डुअल सिटीजनशिप भी अवेलेबल है, बट इंडिया में सिंगल सिटीजनशिप होती है। आप या तो भारत के नागरिक हैं या किसी दूसरे देश के। ऐसा नहीं है कि आपके पास कनाडा के भी है ना, अभी वो अक्षय कुमार के ऊपर चला था कि कनाडा का सिटीजन है और ये इंडिया का नहीं है, तो डुअल सिटीजनशिप नहीं चलती। अगर उनके पास कनाडा का पासपोर्ट रहा होगा तो वो कनाडा के ही सिटीजन थे, भारत के नहीं थे। तीसरा, सुपीरियॉरिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मींस कुछ भी हो जाए, जो हमारा संविधान है अगर उसको सेंट्रल गवर्नमेंट वॉयलेट करती है तो स्टिल सुपीरियॉरिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन he prevail करेगी। अगर कोई ऐसा कानून आपकी स्टेट गवर्नमेंट बना लेती है जो संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को वॉयलेट करे तो संविधान की सुपीरियॉरिटी पहले है, आपके राज्य का कानून बाद में। आपको फर्क नहीं पड़ता, आपको 300 की 300 सीटें आपकी राज्य की आपकी मिली है, आप पूर्ण बहुमत की सरकार हो, आप ऐसा कानून नहीं बना सकते जो कॉन्स्टिट्यूशन को वॉयलेट कर रहा हो।
Rigid constitution is कि आप इजीली कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखी गई चीजों को बदल नहीं सकते। कुछ चीजों को बदलने के लिए स्पेशल मेजोरिटीज लगती है और उन स्पेशल मेजोरिटीज के लिए एक बड़ा ही बड़ा नंबर लगता है। तो कोई भी चेंज करना संविधान के अंदर आसान नहीं है। आप यही तो कहोगे ना कि आप किस चीज के बिहाफ पर सभी रूल्स रेगुलेशन बना रहे हो, संविधान। तो संविधान को बदलने की पावर मेरे को मिली है तो मैं संविधान को ही बदल दूँ ना, इतना आसान नहीं है। Because India's constitution is very rigid, it is not easy to change whatever written into your constitution. Dual objective means, dual objective,
तो
हाँ क्या दो ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं?
To safeguard and promote dignity of the country.
Okay, first आपको अकोमोडेट करना है डाइवर्सिटी को भी। डाइवर्सिटी अकोमोडेट करने के लिए आपने स्टेट गवर्नमेंट बनाई ताकि जो उस रीजन के लोग हैं, सपोज कीजिए अगर मैं एक सिंगल गवर्नमेंट बना देता तो यूपी में बैठा व्यक्ति और जम्मू कश्मीर में बैठा एक व्यक्ति, सपोज कीजिए यूपी का कोई प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर बन गया और वहाँ जाकर वो कानून बना रहा है, तो हो सकता है कि जो वो कानून बनाए तो वो अपने आसपास की चीजों से ही इन्फ्लुएंस होकर वो कानून को बना दे। हो सकता है कि उसका रियल टाइम में बेनिफिट दूसरे रीजन्स में रहने वाले लोगों को ना मिल पाए, क्योंकि उसने तो अपने रीजन्स के ही जगह को देखा, मान सकते हैं ना। तो स्टेट गवर्नमेंट का अलग होने का मतलब होता है कि कुछ ऐसे मसले, कुछ ऐसे अधिकार या कुछ ऐसे कानून में बदलाव सिर्फ वो स्टेट गवर्नमेंट ही ला सकती है जो उन लोकल लोगों के बीच में से आई हो। समझ रहे हो ना? अब मैं एम के स्टालिन, अगर मैं एम के स्टालिन जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं तमिलनाडु के, मैं उनको अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की पदवी बिठा दूँ और मैं स्टेट गवर्नमेंट को नल एंड वॉइड कर दूँ, उनके हिसाब से तो बस भाषा तमिल ही है। वो तो ये कहते हैं कि तमिल लैंग्वेज होनी चाहिए, हिंदी होनी नहीं चाहिए। पूरे देश के अंदर तमिल लगा देंगे वो। जो महाराष्ट्र से मैं किसी एक को भेज दूँ और स्टेट गवर्नमेंट को खत्म कर दूँ, फिर वो क्या कहेगा कि महाराष्ट्र भाषा होनी चाहिए। मैं एक भाषा का ही एग्जाम्पल ले रहा हूँ क्योंकि ये सबसे सेफ एंड साउंड होता है। रिलीजन की और कास्ट की बात करेंगे तो भैया बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, मैं करना भी नहीं चाहता और करनी भी नहीं चाहिए। तो मैं लैंग्वेज की अगर मैं बात करूँ तो वहां वो स्पेसिफिक व्यक्ति अपनी विचारधारा को वहां रख सकता है, बट जब मैं स्टेट गवर्नमेंट को दे देता हूं तो इससे क्या होता है कि एक लोकल, एक रीजन स्पेसिफिक में रहने वाले खास तरह के लोगों के लिए भी पार्टिसिपेशन बढ़ जाता है और वो कहीं ना कहीं क्रिएटिवली या फिर अपने लिए काम बेहतर कर पाते हैं। होता है कि नहीं होता? तो ऐसा करके मैं क्या कर रहा हूं, मेरे देश की डाइवर्सिटी को अकोमोडेट कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं? अरे कर रहा हूं कि नहीं? तो फेडरलिज्म मेरा एक ऑब्जेक्टिव डाइवर्सिटी को कंपनसेट कर रहा हूं, दूसरे साथ मेरी क्या यूनिटी, मेरे देश की अखंडता और मेरे देश की समृद्धता को भी बढ़ा रही होती है, मेरी यूनिटी और मेरी इंटीग्रिटी को भी बचाए हुए है। क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो श्रीलंका वाला केस हो सकता है, और बहुत गंदे केस जब ऐसे हो जाते हैं ना, वॉयलेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, सिविल वॉर हो जाता है, तो देश का सेपरेशन भी हो जाता है, देश का बंटवारा भी हो जाता है, जैसे भारत पाकिस्तान का कभी किसी समय हुआ होगा। तो कहीं ना कहीं ये डुअल ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट करता है कि नहीं करता है फेडरलिज्म? हाँ कि ना?
ठीक है ना? आखिरी है सेपरेट लॉज, मींस किन्हीं स्पेसिफिक मैटर्स पर आप अपने लॉ सेपरेटली बना सकते हैं। जैसे प्रधानमंत्री ने किसानों के लिए क्या बना दी, किसान सम्मान निधि सेवा। इसी तरीके से किसी स्टेट गवर्नमेंट ने भी एक हजार रुपए का अपने किसानों के लिए बोल दिया, तो मैटर सेम है पर सेपरेट लॉज बना दिए गए और उनके हिसाब से आपने अपने सेम सिटीजन्स को दो बार बेनिफिट कर दिया या इसी तरीके से बेनिफिट्स देने शुरू कर दिए। तो ये कुछ फीचर्स हैं, ये पॉजिटिव पॉइंट भी हो सकते हैं, ये इसके पॉजिटिव पॉइंट्स भी हो सकते हैं और वैसे भी। अभी सरकारी नौकरी में मिलेंगे तुम्हें वहाँ Political science एंड ज्योग्राफी, तब पता लगेगा तुम्हें कि तुमने अपनी लाइफ में क्या मिस कर दिया है, है ना। जब भी विभाग की नौकरी चाहिए होगी ना, किसी अच्छे गवर्नमेंट एग्जाम्स को क्लियर करोगे तो पता चलेगा कि जीएस कितना इंपॉर्टेंट है। जनरल स्टडीज इन बोलते हैं हम इन सब्जेक्ट्स को, है ना। साइंस भी इसकी का पार्ट हो जाता है बाय लार्ज। सो, uh, मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं अब कि इंडिया के अंदर जो फेडरलिज्म है वो बड़ा यूनिक सा है। यूनिक क्यों है? यूनिक क्यों है? चलो इस पर तो क्वेश्चन नहीं आने वाला, तो मैं आपको ये क्यों ही बता के आपका दिमाग खराब करूं। मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि इंडिया के अंदर आपकी जो गवर्नमेंट्स हैं वो बेसिकली तीन लेवल्स में डिवाइड हो जाती हैं। उन हर एक लेवल के लिए कुछ लिस्ट है। क्या बेटा? लिस्ट। क्या है ये? लिस्ट। मैं लिस्ट बोलूं या इसको सब्जेक्ट लिस्ट बोलूं? सब्जेक्ट लिस्ट का मतलब या लिस्ट का मतलब क्या होगा कि कुछ ऐसे टॉपिक्स जिन पर यूनियन गवर्नमेंट लॉज बनाएगी, कुछ ऐसे टॉपिक्स जिन पे स्टेट गवर्नमेंट लॉज बनाएगी, और फिर एक रेसिड्यूरी लिस्ट भी होती है। मतलब जैसे अगर मैं बात करूं यूनियन लिस्ट की, किसकी? यूनियन लिस्ट, तो मेरी यूनियन लिस्ट के अंदर टॉपिक होंगे जैसे कि सिक्योरिटी या डिफेंस, नेशनल सिक्योरिटी बोल सकता हूं, बैंकिंग बोल सकता हूं,
Teaching.
अरे टीचिंग नहीं बच्चे, बैंकिंग, कम्युनिकेशन, ये कुछ ऐसे, या फिर एक्सटर्नल अफेयर्स। एक्सटर्नल अफेयर्स क्या होता है? आपके देश के बाहर के जितने भी मैटर्स हैं, हमारे देश के जितने दूसरे देशों के साथ संबंध है, उनमें आप हमेशा प्रधानमंत्री मोदी जी को ही बात करते देखेंगे। अगर बाहर से किसी दूसरे देश का कोई नेता आया है, उनसे हमारे उत्तर प्रदेश के योगी जी बात नहीं करते हैं, हमारे देश के मोदी जी बात करते हैं। रीजन क्यों है? क्योंकि जो अथॉरिटी है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, ये मैटर है एक्सटर्नल अफेयर्स का, और इसको डील करेगी कौन सी गवर्नमेंट? यूनियन गवर्नमेंट। कौन? यूनियन गवर्नमेंट इन मुद्दों को अपने आप डील करेगी। कौन से मुद्दे? जो यूनियन लिस्ट से जुड़े होंगे। फिर अगली लिस्ट, लिस्ट आती है हमारी कौन सी? State list. State list क्या होता है?
ऐसे कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स या टॉपिक्स जिन पर कानून बनाने का अधिकार किनका है? आपकी राज्य सरकारों या फिर स्टेट गवर्नमेंट को है, जैसे पुलिस, एजुकेशन, नहीं मेडिकल पे तो दोनों बना सकते हैं। कुछ ऐसे टॉपिक भी हैं जैसे जिन पे स्टेट भी रूल बना सकता है और सेंट्रल भी अपने रूल्स बना सकता है।
एजुकेशन तो कॉन्करेंट लिस्ट में आती है।
कॉन्करेंट लिस्ट में आती है, बट I am, मैं तभी तो बोल रहा हूँ ना कि एजुकेशन, मेडिकल कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिन पे स्टेट गवर्नमेंट भी लॉज बनाती है और जिन पर कौन भी लॉ बना लेता है? Union government. आप और कौन सा मुद्दा बताएँगे इसमें? एग्रीकल्चर। कौन सा?
एजुकेशन।
एग्रीकल्चर, इरिगेशन, ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जिन पर अधिकार किनको है बच्चे, और कौन सा? ट्रेड, कॉमर्स, ये सारे टॉपिक कौन से हैं बच्चे? ये सारे टॉपिक कौन से हैं जिन पर अधिकार है किनको? स्टेट गवर्नमेंट को। अब कुछ टॉपिक ऐसे बच जाते हैं जो ना तो पार्ट है यूनियन के और ना ही पार्ट है किसके? स्टेट लिस्ट के। इनको हम बोलते हैं या फिर इन मुद्दों पर, जैसे कि आप सपोज कीजिए जब संविधान बना तो 1947 का समय रहा होगा, 1947 में बनना शुरू हुआ था, 1951 50 को आपको वो तैयार होकर मिल गया था। उस समय पर सॉफ्टवेयर नाम की चीज नहीं होगी, कंप्यूटर नहीं होंगे, तो कुछ ऐसे सब्जेक्ट जो उस समय एग्जिस्ट ही नहीं करते थे और अब नए सब्जेक्ट्स हैं, तो उन सब्जेक्ट्स पर भी अधिकार आप देखेंगे तो at the end of the day किसको पावर ज्यादा मिली हुई है? यूनियन गवर्नमेंट। बना स्टेट भी सकती है, पर इन मैटर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, अगर दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाए और राज्य सरकार और केंद्र सरकार अड़ जाए कि किसका कानून रहेगा, मैंने बनाया पॉलिसी के कोई चीज मैं दूँगा और स्टेट गवर्नमेंट ने बनाई कि हम नहीं देंगे, तो कानून किसका रहेगा? यूनियन गवर्नमेंट का सुपरसीड कर जाएगा। यहाँ स्टेट की पावर कम हो जाएगी और यूनियन की पावर ज्यादा हो जाएगी। I think we are clear with the list. Clear है? इसे एक बार देख लो, किसी को कोई समझ ना आए तो मुझे पूछ लेना। अच्छा, इसमें एक और चीज हमें यहाँ पर गौर करनी है, वो ये है कि होल्डिंग टुगेदर जो फेडरेशन होता है, इसके अंदर आप देखेंगे तो पावर जो होती है वो हर राज्य को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं की गई है। कुछ स्टेट्स को हमने जो पावर दी है वो थोड़ी ज्यादा दी है। जैसे कि अभी कुछ समय पहले तक धारा 370 या फिर आर्टिकल 370 के थ्रू जम्मू एंड कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस मिला हुआ था, जहाँ वो अपने कुछ एक्सक्लूसिव राइट्स, अपने इंडिपेंडेंट राइट्स को परफॉर्म कर सकती थी। They have their own flag, they have their own constitution, they have their own rules.
कुछ सब्जेक्ट्स को सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया था, पर मेजोरिटी ऑफ जो सब्जेक्ट्स थे they were with the they were with the state government. Similarly article 371 आज भी एग्जिस्ट करता है, जिनमें कुछ स्पेशल नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स को पावर मिली हुई है किन्हीं दूसरे स्टेट्स की गवर्नमेंट से ज्यादा पावर है in compare to central government. तो ये वेरिएशन आपको अपने स्टेट गवर्नमेंट से सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में सिर्फ कहां होल्डिंग टुगेदर में मिल सकती है, कहां मिलेगी सिर्फ ये होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन के अंदर। अब फेडरलिज्म की जब मैं बात करता हूं तो इंडिया के अंदर जो फेडरलिज्म आया था, ये जो फेडरलिज्म हमारा बचा है, जैसे मैंने आपको बताया, it by large is not a federal, क्योंकि हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट, हमारे इंडिया के फेडरलिज्म के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा पावरफुल है और स्टेट गवर्नमेंट कम पावरफुल है किन्हीं पर्टिकुलर टॉपिक्स में। सो हेंस फिर भी मैं इसको एक फेडरल स्टेट क्यों बोलता हूं, क्योंकि भारत ने over the period of time इस बात को प्रूव किया है that we have a federal spirit. हम by laws are writing, uh, writing ourselves as a union, but by nature, by performing our duties, we have shown this that we are a federal country. How? हमने इसका एक सबसे पहला एग्जाम्पल दिया है, हमने अपने स्टेट्स बनाए हैं किस बेस पर? लिंग्विस्टिक स्टेट। क्या बोलते हैं हम इसको? लिंग्विस्टिक स्टेट्स। लिंग्विस्टिक स्टेट्स का मतलब क्या होता है? ऐसे राज्य जिनको डिवाइड कर दिया गया, जिनका फॉर्मेशन हुआ on the basis of their language. कोई दो राज्य आपस में भाषाओं के तौर पर एक तरीके से नहीं दिखाई दे रहे थे, तो एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस हमें हो रही थी। एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस मतलब सपोज कीजिए मैंने साइन बोर्ड लगा दिए यूपी में हिंदी में, और यहां पर मैं कहूं कि 20% मेरे पास, अ, कन्नड़ भाषा बोलने वाले लोग भी रहते हैं, तो मेरे साइन, साइन बोर्ड किस बात, किस भाषा में है? हिंदी में। मेरे यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जा रहा है किस, किस लैंग्वेज में? हिंदी में। प्रेफरेंस किसको मिल रही है? वो हिंदी वालों को ऑटोमेटिक मिलेगी। अगर मुझे कन्नड़ भाषी होते हुए हिंदी भाषा में कुछ काम करना है इस स्टेट के अंदर जहां majority of people are speaking Hindi, so I have all, I have also means मुझे भी हिंदी पढ़नी पड़ेगी, मेरे को भी वो भाषा सीखनी पड़ेगी, अदरवाइज मैं उन रिसोर्सेज से, अपॉर्चुनिटीज से अपने आप को दूर कर लूंगा। होगा कि नहीं होगा? सो हेंस इस तरह के प्रॉब्लम्स को ना बढ़ने देना, ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स को अराइज ना होने देने के लिए भारत ने क्या किया? भारत ने अपने स्टेट्स को डिवाइड करने के लिए जो पैरामीटर रखा वो पैरामीटर था लैंग्वेज। मींस अगर भारत की बाउंड्रीज चेंज होगी, भारत का एरिया अगर डिवाइड होगा तो वो किस बिहाफ पे होगा बच्चे?
It should be on the language. It is not on religion, it is not on the caste, it is not on the group, it is not on some other factor, it is just strictly on to the linguistic states. और इसका रीजन ये भी है कि एडमिनिस्ट्रेशन में आसान हो जाता है। अगर ये पूरा का पूरा इलाका एक ही तरह की भाषा बोलता है तो मुझे as a person who is in a government और who is government employ, तो मेरे लिए काम करना आसान होगा। मैं जो भी इंस्ट्रक्शंस दूंगा, मैं जो भी अकोमोडेशन दूंगा अपने आसपास में रहने वाले लोगों को through my policies and laws and by so and so forth, so वो सारी की सारी चीजें मेरे एक सिंपल लैंग्वेज के टर्म्स पर मैं कर सकता हूं। तो first thing which we did was the formation of the linguistic state in India. 1947 से अगर 2019 के बीच में आप स्टेट्स को देखेंगे तो स्टेट्स जो हैं वो बाय लार्ज बहुत ज्यादा डिफरेंस आया है। पहले नंबर ऑफ स्टेट्स हमारे बहुत कम होते थे और बड़े स्टेट्स होते थे बड़े एरियाज में। जैसे फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश अपने आप में उत्तराखंड से भी जुड़ा हुआ था, आप ही के सामने हुआ होगा, टू थाउजेंड कुछ की बात है जब उत्तराखंड यूपी से अलग हुआ था। Is it और not right? अभी अभी एक स्टेट भी अलग हुआ है, कौन सा अलग हुआ? आंध्र प्रदेश से तेलंगाना अलग हुआ, हुआ है ना। उसका भी रीजन क्या था? लैंग्वेज। वहां भी क्या था? लैंग्वेज। दूसरा, लिंग्विस्टिक स्टेट्स के बाद हमने क्या किया बेटा? हमने अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज को नहीं बनाया है। मींस इंडिया में क्या कोई ऑफिशियल लैंग्वेज है? फिर कौन सी लैंग्वेज है? हिंदी हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है? अरे है कि नहीं है? नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ऑफिशियल लैंग्वेज है। ऑफिशियल मतलब कामकाज की भाषा में हिंदी ही हमारी लैंग्वेज थी, पर हिंदी भाषा बोलने वाले लोगों की संख्या कितनी है? 40% ऑफ ऑल। कितनी है? 40% ऑफ ऑल। हमने ये डिसाइड किया था कि 1965 तक हम इंग्लिश को पूरी तरीके से हटा देंगे, अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज से किसको हटा देंगे? ऑफिशियल लैंग्वेज वो लोग लैंग्वेज होती है बच्चे जिसमें सारे जो हमारे सरकारी पत्र, जो व्यवहारिक पत्र हमारे होते हैं, कोई इंफॉर्मेशन होती है, कोई नोटिस होते हैं, वो सारे उसी भाषा में निकलते हैं। तो हिंदी और इंग्लिश हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज थी। 65 में बोला कि इंग्लिश को हटा देंगे, पर बहुत से राज्यों ने फिर ये इस बात को, इस कदम का विरोध किया। उन्होंने कहा कि अगर आप इस भाषा को हटा देंगे तो हमारे लिए बड़ा इनकन्वीनियंस होगा कम्युनिकेट करने के लिए उन स्टेट गवर्नमेंट से या उन ऑफिशियल से जो नॉर्थ इंडिया में हिंदी बेल्ट से आते हैं। मैं एक तमिल भाषी हूँ, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है। अगर मुझे आपसे इंटरेक्ट करना होगा तो मेरी एक कॉमन लैंग्वेज इंग्लिश बन जाती है, क्योंकि हमने इंग्लिश को बहुत टाइम से प्रैक्टिस किया है। अब इंडिया में शायद दुनिया में सबसे ज़्यादा इंग्लिश अगर कहीं बोली जाती है तो फ़िलहाल भारत में बोली जाती है। तो हमने इस स्टेप्स को भी विरोध में देखा था, किसके किसके द्वारा? सदर्न इंडिया के स्टेट्स के द्वारा। तो हमारी हिंदी ऑफिशियल लैंग्वेज के साथ साथ 21 अदर लैंग्वेजेस भी क्या है बेटा? ऑफिशियल लैंग्वेज के अंदर इंक्लूड है और इंडिया में कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। तो भारत ने बड़ी परिपक्वता से ये फैसला लिया कि हमारी कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं होगी, हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज होंगी और 21 और भाषाएँ होंगी जो हमारी शेड्यूल्ड लैंग्वेज के बीच में आने वाली होंगी। समझ आ गया? तीसरा हमारा पॉइंट था सेंटर और स्टेट रिलेशन। क्या है? Centre and state relation. Centre और स्टेट रिलेशन की जब मैं बात करता हूँ तो इसका क्या मतलब है बच्चे? एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और एक स्टेट गवर्नमेंट है, इनके बीच में कोऑर्डिनेशन भी तो होना चाहिए ना। अगर इन दो गवर्नमेंट के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होंगे तो डेवलपमेंट कहीं ना कहीं सफर करेगा। So if we want to develop better, so what we have to do, we have to get them together and in a better coordination. So hence आप 1990s से पहले देखेंगे तो सेंटर में भी एक गवर्नमेंट थी और स्टेट में भी उसी गवर्नमेंट की सरकारें होती थी। अगर आप 47 की बात करेंगे तो उसी समय कांग्रेस सेंट्रल में भी थी और स्टेट गवर्नमेंट में भी, तो ऐसा लंबे समय तक चला। ऐसा होने की वजह से क्या हुआ कि स्टेट गवर्नमेंट कमजोर हो गई, क्योंकि नेता तो एक ही था कांग्रेस पार्टी का जो सेंट्रल में बैठा हुआ, तो जो उसने बोला वही स्टेट को फॉलो किया। बट धीरे धीरे होना क्या शुरू हुआ कि स्टेट गवर्नमेंट में भी डिफरेंट पार्टीज की सरकारें आनी शुरू हो गई। तो उन्होंने स्ट्रगल करना शुरू कर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कॉन्फ्लिक्ट में आना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने डिसीजंस अपने इंडिपेंडेंट लेने की बात शुरू की। धीरे धीरे ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा। फिर हमने देखा कि 1993 के आसपास का वो इरा आता है जिसे हम कहते हैं कॉलिशन इरा। कौन सा कहते हैं? कॉलिशन इरा। कोई मुझे बता दो कॉलिशन इरा क्या होता है भाई? गठबंधन। 1990s में क्या शुरू हुआ था आपका? कॉलिशन गवर्नमेंट का बनना शुरू हुआ था। कोई सिंगल पार्टी गवर्नमेंट नहीं बना पा रही थी लोकसभा में, और लोग मिलकर आपस में इकट्ठे होकर आपस में कुछ छोटी-छोटी पार्टियाँ अपनी सीटों को मिलाकर एक सरकार का प्रस्ताव बना पाई। कोलिशन होता है और एक दूसरा भी होता है, एक होता है अलायंस और दूसरा होता है कोलिशन। पॉलिटिकल पार्टी वाले चैप्टर में काम आएगा। अलायंस क्या होता है और कोलिशन क्या होता है? अलायंस इलेक्शन से पहले बनेंगे और कोलिशन इलेक्शन के पक्का देख लेना, मैं तो क्वेश्चन बता रहा हूं भाई, अब तुम्हें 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 समझ आना चाहिए ना, ये क्वेश्चन ये भी है। तो सेंटर स्टेट रिलेशन हमें समझ आ गया होगा। अरे हाँ के ना, ठीक है। लास्ट पॉइंट हमारा बचता है डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है? अच्छा, डिसेंट्रलाइजेशन से पहले सेंट्रलाइजेशन को समझ लो क्या कहते हैं, है ना।
दिल्ली में सरकार है, एक सिंगल गवर्नमेंट हमारी है। वो जो गवर्नमेंट दिल्ली में चला रहे हैं, उन्होंने जो स्टेट लिस्ट की पावर है, उनको भी अपने पास रख लिया। क्या कर लिया? स्टेट लिस्ट की पावर्स को भी अपने पास रख लिया। तो अब फैसला लेने का सिर्फ़ एक सिंगल पॉइंट है। अगर मैं गुजरात में कोई चीज़ करूँगा तो वो भी कहाँ से होगी? दिल्ली से होगी। अगर मुझे तमिलनाडु में कोई भी बिज़नेस करना होगा तो उसका भी फैसला कहाँ से होगा? दिल्ली से होगा। अगर मुझे बंगाल के अंदर भी कोई जूट प्रोडक्शन करना उसका फैसला कहाँ से होगा? दिल्ली से होगा। तो मैंने क्या कर दिया? पावर को या फैसले लेने को एक सेंटर पर एक्यूमुलेट कर दिया है। मैंने पावर को क्या कर दिया? सेंट्रलाइज। क्या कर दिया बच्चे? सेंट्रलाइज। अगर मैं ये डिसीज़न मेकिंग की पावर सेंट्रल गवर्नमेंट से लेके स्टेट गवर्नमेंट्स को डिवाइड कर दूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ? डिसेंट्रलाइजेशन। क्या कर रहा हूँ बच्चे? डिसेंट्रलाइजेशन। फेडरलिज्म में जितने लेवल्स होते चले जाएँगे उतना ज़्यादा डिसेंट्रलाइजेशन हो जाएगा। यूरोप की कंट्रीज़ के अंदर आपको दो level of government more than enough है। रीजन, क्योंकि उनका एरिया या उनकी डाइवर्सिटी, इंडिया के अंदर तो डाइवर्सिटी बहुत अलग है ना। हम लोग रिलीजन के बेस पे अलग है, हम लोग कास्ट के बेस पे अलग है, हम लोग क्रीड, रेस, हमारा रंग और रीजन्स, लैंग्वेज, कल्चर किस चीज़ पर नहीं है हमारा। हमारी डाइवर्सिटी, इंडिया का सबसे डाइवर्स नेशन अगर कोई है, वो सब दुनिया का सबसे डाइवर्स नेशन कोई है तो वो इंडिया है। तो जब इतनी ज़्यादा डाइवर्स पॉपुलेशन को आपको अकोमोडेशन देनी है, अकोमोडेशन तो अब क्लियर हो गया होगा ना शब्द, अगर मुझे इतनी सारी डाइवर्सिटी वाली पॉपुलेशन को अकोमोडेशन देनी है तो मेरे नंबर ऑफ़ लेवल्स भी तो बढ़ने चाहिए ना गवर्नमेंट में। बेल्जियम इतू सा है, इतना तो हमारा हरियाणा है जितना बेल्जियम है, जितनी पूरे यूएसए में पॉपुलेशन है इतनी उत्तर प्रदेश में है, जितना पूरे यूएस में, और यूएस हमसे कितना बड़ा कंट्री है एरिया के हिसाब से। तो वहाँ दो गवर्नमेंट, दो level of government is more than sufficient. पर इंडिया जैसी जगह में अगर हमें एक ढांचागत या फिर एक, मैं कहूँगा कि एक छोटे लेवल से लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना शुरू करना है, तो हमें एक थर्ड टीयर ऑफ़ गवर्नमेंट की ज़रूरत थी कि नहीं थी। उस थर्ड टीयर ऑफ़ गवर्नमेंट को हमने लॉन्च किया इन द ईयर 1992। उन्नीस सौ बानवे में भारत सरकार ने पूर्ण रूप से फैसला लिया कि तीसरा टीयर ऑफ़ गवर्नमेंट हम लोग फॉर्म करेंगे, which is known as local government. Local government गाँव में पंचायत और शहरों के अंदर मेयर या फिर आपकी नगर पालिकाओं के रूप में आपको देखने के लिए मिलता है। आपके इलेक्शन भी तीन होते हैं ना, तीन तरह के नेता हैं आपके शामली शहर में भी। पहला नेता कौन? जो नगर पालिका का आपका अध्यक्ष बनेगा, फिर आपके एमएलए एंड then आपके एमपी।
एमपीज आपके अभी सेंट्रल गवर्नमेंट की जो इलेक्शन होंगे उनके लिए, जिसमें आप प्रधानमंत्री को चुनेंगे। इससे पहले अभी योगी जी का इलेक्शन हुआ था, जिसमें योगी जी सीएम बने थे, उसमें एमएलए का इलेक्शन हुआ था, और जिसमें आपके ये नगर पालिका के जो चेयरमैन बने थे, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, जो भी रहे होंगे, क्या है ना, मैं इलेक्शन से थोड़ा दूर ही रहता हूँ, बहुत खतरनाक एरिया है इलेक्शन के बारे में बात करना, कुछ लोगों की भावनाएँ आहत हो जाएँगी। हाँ
अरविंद संगला।
बेटा, आप I think उनकी वाइफ बनी थी,
नहीं वो तो अनिल
अच्छा पहले थी, इस साल वही बन गए हैं। अरे यार कूल। बेसिकली आपने डिसेंट्रलाइजेशन में भी कई तरह के करेक्शंस किए हैं, जैसे विमेन्स को रिजर्वेशंस दिया है, क्या दिया है, एस सी एस टीज को, S C S Ts and OBCs को रिजर्वेशंस मिला है, मिला कि नहीं मिला? आपको जानकर बड़ी प्रसन्नता होगी कि 1992 में जो थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट हमारा बना था, उस थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट में हमने वन थर्ड ऑफ सीट्स women's के लिए रिजर्व कर दी थी। वन थर्ड मतलब लगभग 33% सीट्स जो होंगी आउट ऑफ 100, कोई भी 100 सीट में से 33 सीटें जो होंगी किसी भी राज्य के अंदर, वो किसको मिलेगी भाई? महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। इसीलिए जो आपने अभी अभी बात की ना कि पिछली बार तो उनको मिला था और इस बार वो खड़े हुए हैं, वो रीजन यही था, जहाँ महिलाओं का टिकट फिक्स कर दिया जाता है। आपका स्टेट इलेक्शन कमीशन बना, इलेक्शन कमीशन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाया जाता है। इनफैक्ट बहुत सारी पावर्स जो स्टेट गवर्नमेंट के पास थी, किनके पास? स्टेट गवर्नमेंट के पास थी, उनको लोकल गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर दिया गया है। अभी इसके अपने कुछ निगेटिव्स भी हैं, मैं उनको डिस्कस नहीं करूँगा, बट मोटा माटी जितना हम बात कर सकते थे डिसेंट्रलाइजेशन हमारा क्लियर हो गया है। इससे पहले फीचर ऑफ फेडरलिज्म हमारे क्लियर हो गए हैं, होल्डिंग टुगेदर और कमिंग टुगेदर फेडरेशन क्लियर हो चुका है, फेडरलिज्म क्या होता है ये क्लियर हो चुका है, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी को हमने पूरा पढ़ लिया था पिछली क्लास में, सॉरी पिछली क्लास कह रहा हूँ, पिछले चैप्टर्स में। और फेडरलिज्म के अंदर हमने वो लेवल ऑफ डिवीजन, जो वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर होता है, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ज्यादा पावर होती है, स्टेट के पास कम और लोकल गवर्नमेंट के पास सबसे कम। तो हमने एक हायरार्की ऐसे बनाई थी। I hope हमारा यहाँ तक ये दो चैप्टर अच्छे से क्लियर हो गए हैं, सारे क्वेश्चंस डिस्कस हो चुके हैं। पहले चैप्टर में जहाँ देखेंगे तो हम बात करेंगे, पहला क्वेश्चन कौन सा बताया था मैंने, एक बार रिवाइज कर लेते हैं जितना भी हमने देखा था। फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा आ सकता है?
Desirable.
Composition of
Benjamin.
Sri Lanka and Belgium, defining the majoritism and accommodation, how it happens,
Feature
Why power?
features of features of federalism.
federalism.
पहले पावर शेयरिंग करते हैं ना, पावर शेयरिंग करते हैं ना,
Why power sharing is desired?
Community government.
Why power sharing
हाँ कम्युनिटी गवर्नमेंट का एक क्वेश्चन हमारा था। Then हाँ Power sharing के फॉर्म्स किस तरह के हैं, वो चार फॉर्म्स, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Forms of power sharing.
डेजिरेबल कैसे है पावर
हाँ क्या हो सकता है?
डेजिरेबल कैसे है power?
Desire.
Desire
Desirable.
why power sharing is desirable prudential reasons and moral reasons ये हमारा एक क्वेश्चन के लिए जो था पावर शेयरिंग का इतना ही था। उसमें भी एमसीक्यू में मैंने बताया श्रीलंका 1948 वाला 1956 में जो वहाँ पर हुआ, और ये 1970 से 1993 तक का जो वो पूरा का पूरा बेल्जियम के अंदर चार कानून आए कौन कौन से कानून है, कौन सा बदलाव किया है, कैसे कैसे वो प्रोपोजिशन में आया है, वो हम देख लेंगे। शॉर्ट में मुझे समझाना था। ये एक सिनॉप्सिस में हमने आज दो चैप्टर कंप्लीट कर लिया, उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट क्लास में कल मैं आपको जेंडर रिलीजन वाला चैप्टर कंप्लीट कराऊं और पॉलिटिकल पार्टीज़ कंप्लीट करा दूँ। ठीक है?